Hello everyone, welcome to stock money channel. इस वीडियो के अंदर हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं टीसीएस कंपनी का। आज आपने देखा होगा कि टीसीएस का Q1 result आ चुका है, तो इसका हम एनालिसिस करेंगे और चार्ट पर LEVELS देखेंगे, किन LEVELS का आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए अगर आप लोगों ने पहले से पोजीशन बनाकर रखी है या फिर लॉन्ग टर्म के लिए टीसीएस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या फिर हाई प्राइस पर आप लोग फंसे हुए हैं, तो पूरा वीडियो डिटेल से देखिएगा, आप लोगों को आपके आंसर्स मिल जाएंगे। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। तो टीसीएस का रिजल्ट अगर हम लोग देखते हैं मार्च 31, आप लोग यहाँ पर देखिए 2022 और जून का क्वार्टर देखते हैं तो आप लोग देखेंगे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना आया है, यहां पर बढ़ा है टीसीएस का। टोटल इनकम की भी अगर हम लोग बात करते हैं तो 53,547 यहां पर है। ये फिगर्स आप लोगों को करोड़ में दिख रहे हैं, पिछले क्वार्टर के कंपेयर में ज्यादा दिख रहे हैं। आप यहां पर देखिए नीचे अगर आप लोग देखेंगे प्रॉफिट फॉर द पीरियड है तो यहां पर 9,959 करोड़ से कम होकर 9,519 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। यानी कि प्रॉफिट अगर पिछले क्वार्टर के कंपेयर में आप लोग देखेंगे तो प्रॉफिट कम हुआ है, जिसका इफेक्ट आप लोगों को टीसीएस की प्राइस पर नजर आ सकता है मंडे को। और ये क्यों कम हुआ है तो आप लोग यहां पर क्लियर कट देख सकते हैं। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस यहां पर देखिए मार्च इकतीस मार्च क्वार्टर में जो थे यहां पर देखिए अट्ठाईस हजार अट्ठाईस हजार तीन सौ तिरपन करोड़ का था और उसके बाद अभी जो क्वार्टर है उसमें देखिए आप तीस हजार तीन सौ सत्ताईस करोड़ का है। तो यहां पर एक्सपेंसेस बढ़े हैं कंपनी के लिए और ये एक्सपेक्टेड था, इसके अकॉर्डिंग टीसीएस का प्राइस नीचे भी गिरा है। तो कभी-कभी क्या होता है कंपनी के रिजल्ट खराब आते हैं फिर भी कंपनी का स्टॉक का प्राइस ऊपर चला जाता है, बिकॉज होता क्या है कि उससे पहले स्टॉक की प्राइस में ऑलरेडी एडजस्टमेंट हो चुका होता है। तो टीसीएस का प्राइस भी ऑलरेडी अपने हाई से अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है। ये अभी क्वार्टरली रिजल्ट थोड़ा सा खराब आया है तो उसका इफेक्ट आप लोगों को शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छी कंपनी है। तो लॉन्ग टर्म के लिए वापस से आप लोगों को अपॉर्चुनिटी मिल सकती है और किन LEVELS पर मिल सकती है और वो हम देखते हैं चार्ट पर। तो चार्ट पर हम जब चलते हैं तो अगर आप लोगों ने मेरा प्रीवियस वीडियो देखे होंगे, मैंने दो वीडियो डाले थे, बहुत बड़े-बड़े वीडियो डाले थे और उसमें मैंने हर वीडियो में 10 से 15-15 स्टॉक एनालिसिस किए थे और टीसीएस का स्टॉक भी एनालिसिस किए था। और टीसीएस का स्टॉक मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया था, अगर आप एक लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं या फिर स्विंग ट्रेडर हैं, पोजिशनल ट्रेडर हैं, तो ये वाले लेवल आप लोग पिछले वीडियो जाकर देखिएगा। यहां पर मैंने कोई भी चेंजेस नहीं किया है। मैंने आप लोगों को बताया था 3050 का लेवल अगर आप लोगों के पास आता है तो आप लोगों को पहला पार्ट इन्वेस्टमेंट करना है, और अगर वहां इन्वेस्टमेंट किया होता जिन्होंने भी पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए तो वहाँ से पाँच से छह परसेंट का रिटर्न टीसीएस ने दिया है। और अभी क्या हो रहा है टीसीएस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो लेवल है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो आप लोग देखेंगे टीसीएस का, मैं यहाँ पर ब्लैक कलर कर देता हूँ इसको, जिससे आप लोगों को समझने में आसानी होगा। तो 3360 रुपए का लेवल ये देखिए आपके सामने लिख रहा हूँ और ये लेवल यहीं पर रहेगा 3360। ये वाला जो लेवल है यहाँ पर टीसीएस का स्टॉक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। अब हो क्या सकता है मंडे को, तो ये स्टॉक यहाँ पर आकर या फिर गैप डाउन ओपनिंग हो सकती है, तो वापस से आप लोगों को इस रेंज में मिल सकता है टीसीएस का स्टॉक। अगर नीचे अगर जाता है तो फिर से लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी बन जाएगी। और लॉन्ग टर्म का व्यू मैं किस लिए बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी मार्केट का कंडीशन क्लियर नहीं हुआ है, तो आप लोगों को इन्वेस्ट करना है तो एसआईपी मोड में ही करना है और अच्छे LEVELS पर करना है। ऐसा नहीं कि टीसीएस को 3000, अभी सपोज 3260 चल रहा है, वहाँ पर बाय कर लिया और 20 रुपए नीचे गिरा फिर एवरेज कर लिया, 20 रुपए नीचे गिरा फिर एवरेज कर लिया, ऐसे आपका 60-70 रुपए या फिर 100 रुपए के अंदर ही सारा फंड खत्म हो जाएगा। तो ऐसी गलती मत कीजिएगा। तो अभी इसका इंपॉर्टेंट लेवल ये वाला है, इसके नीचे अगर ब्रेकडाउन करता है तो ये भी हम लोग देख लेते हैं कौन सा लेवल है, ये भी हम लोग लेवल देखते हैं। तो मैं आप लोगों को ड्रॉ करके बताता हूं। ये वाला लेवल जो है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, 3207 का। 3207 के नीचे अगर क्लोजिंग आती है तो मैक्सिमम चांस है 3050 आप लोगों को वापस देखने को मिल सकता है। तो पहला अगर हम लोगों को अगर बाय करना है, अगर अभी के लेवल पर फायदा उठाना है गैप डाउन ओपनिंग का, तो 3207 के नीचे आए पहली पोजीशन बननी चाहिए। उसके बाद 3050 पर वापस आता है तो वापस से हम लोग पोजीशन बना सकते हैं और 2900 इसका वर्स्ट केस लेवल है। और आप लोगों को मैं बता दूं, लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं, तीन साल का व्यू है आप लोगों का, तो ये जो डबल थ्री फाइव जीरो वापस से मैं लिखता हूं, यहाँ पर, यहाँ पर लिख लेता हूं double three five eight eight double three six zero लिखते हैं। डबल थ्री सिक्स जीरो से लेकर टू नाइन डबल जीरो ये वाली रेंज है, इसके बीच में टीसीएस को जितना ज्यादा एक्यूमुलेशन कर सकते हैं उतना लॉन्ग टर्म में हमारे लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। तो इन LEVELS का आप लोगों को ध्यान रखना है। और जिन लोगों ने ट्रेडिंग के लिए लिया हुआ है टीसीएस को, तो ये 3200 का लेवल ध्यान रखिएगा, बिकॉज इसके नीचे क्लोज होता है तो अच्छा खासा ये स्टॉक करेक्ट हो जाएगा।
और पोजिशनल ट्रेडिंग जिन लोगों को करनी है उन लोगों को दो पार्ट में ही इन्वेस्ट करना है। 3200 पर अगर नहीं भी करते हैं, एक बार आप लोगों को देखना है मंडे को किस तरीके से रिएक्ट करता है टीसीएस का स्टॉक। अगर नीचे क्लोज होता है तो ये वाला लेवल 3050 का लेवल है, आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है और वहां से आप लोगों को कोई कैंडल रिवर्सल दिखती है तभी देखकर ट्रेड करें। और डे ट्रेडिंग करते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो इन LEVELS पर कैंडल के रिवर्सल बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ काम कीजिएगा। और लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं तो फंडामेंटल में ज्यादा बड़ी दिक्कत नहीं है, इसलिए आप लोग होल्ड कर सकते हैं। ये मेरा व्यू है, फाइनल डिसीजन आप लोगों को लेना है। Thank you for watching this video.